Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं extreme carnage के सेवन्थ पार्ट agony में। तो अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हम पिछले वाले एपिसोड्स में देख चुके हैं कि Carnage ने अपने यंगर सिबलिंग्स को भी करप्ट कर दिया है, वो भी अपने टेलीपैथिक लिंक से जिसको कि हाइव कहते हैं। उसने अपने पीछे काफी डेड बॉडीज छोड़ दी हैं। Flash Thompson A K A agent anti venom, वो उसके निशानों को देखते हुए उसके पीछे लगा हुआ है। वो उसके प्लान का पता लगाना चाहता है इससे पहले कि काफी लेट हो जाए। एंडी भी अपने नए symbiote साइलेंस के साथ उसकी हेल्प कर रही है। टॉक्सिन ने भी Carnage की कॉल को रिफ्यूज किया और उसको वर्ल्ड में हराया भी। बट अभी एक और लाइफ फाउंडेशन का symbiote बचा है जिसको कि Carnage ने अपने साथ शामिल करना है, जो कि है agony. तो ये सीन है सेनेटर क्रेन के ऑफिस का। अभी वहाँ एक लड़की को एक आदमी कहता है, हे गीना, जाओ और हमारे लिए जाके कॉफी ले आओ। तो वो कहती है, मेरा नाम है गेमा और मुझे इस मीटिंग में होना चाहिए। तो वो आदमी कहता है, तुम्हें वो काम करना चाहिए जो तुम्हें दिया गया है। वो किस काम की असिस्टेंट होगी जो हमें कॉफी ना ला के दे सके। वो कहती है, मैं कोई असिस्टेंट नहीं हूँ। बट वो दरवाजा बंद कर देता है। तो वो कॉफी लेने जाती है। तो वो कहती है, मैं डेप्यूटी कम्युनिकेशन डायरेक्टर हूँ, हमने कितने महीनों साथ काम किया है, बट इसको अभी मेरा नाम भी नहीं पता। वो लकी है कि मैं इतनी नाइस हूँ, मैं उनके लिए कॉफी लेने आ गई, बट वो एहसान फरामोश है। तभी वो अपने सामने बड़े बड़े सिम्बियो ड्रैगन का सीन देखती है। वो कहती है, ओ my God. तभी उसे कोई बुलाता है, हे गेमा, मैं तुम्हारे लिए कॉफी लेके आया हूँ, व्हाइट पेपरमेंट वाली जिसमें सोया मिल्क है। तो वो कहती है, thanks Arthur, मुझे हैरानी है कि तुम्हें याद था। वो कहता है, हाँ मुझे तो था, I know हमारा काफी बड़ा इवेंट आने वाला है और डैड ने भी तुम्हें ग्राउंड में भेजा है। तो वो कहती है, मैं अभी कम्युनिकेशन डायरेक्टर हूँ तो ये मेरे अंडर ही आता है। तो वो कहता है, तुम अच्छा काम कर रही हो, चाहे वो तुम्हें अप्रिशिएट नहीं करते। वैसे काम ही सब कुछ नहीं होता, तुम्हें वो भी करना चाहिए जिसमें तुम्हें एंजॉय होता है, जिससे तुम्हें अच्छा भी लगे। तो वो कहती है, जिससे मुझे अच्छा लगे, मैं तो कितने टाइम से दौड़ लगाने भी नहीं गई। तो ये सीन नेशनल मॉल का है। यहाँ फ्रेंड्स ऑफ ह्यूमैनिटी के पोस्टर लगे हुए हैं, वहाँ लोग पर्चे बांटते हैं फंड रेजर के लिए। तो एंडी कहती है, यहाँ तो सब जगह इनके पोस्टर लगे हुए हैं, तुम्हें क्या लगता है क्रेन ने कितना खर्चा किया होगा। तो फ्लैश कहता है, हमें जाके हैंक से मिलना चाहिए, वो यहाँ ग्राउंड पे है, उसे उनके प्लान की इंटेल होगी। तो ब्रैन फ्लैश को कहता है, क्या तुम्हें लगता है लोगों को इसमें विश्वास होगा? तो फ्लैश कहता है, देखो जो लोग डरे होते हैं, जो इनसिक्योर होते हैं, वो उस चीज में विश्वास कर लेंगे जिससे उन्हें ये लगेगा कि उनकी लाइफ उनके कंट्रोल में है। तो जब कोई आदमी उन्हें आके ये बताएगा कि उनका फ्यूचर उनसे छीन लिया गया है, तो इसीलिए किसी पे ब्लेम डालना आसान हो जाता है, इसकी बजाय कि अपने अंदर के मॉन्स्टर से सामना करो। उन्हें लगता है कि लोगों को हर्ट करके वो और ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे। तो यहाँ पे गेमा को कुछ गुंडे घेर लेते हैं। वो कहते हैं, हे क्यूटी, हमें भी स्माइल दे दो।
तो वो कहती है क्यों नहीं। तो वो agony में बदल जाती है। वो कहती है तुम मुझे agony कह सकते हो, और वो उन पे कुछ एसिड जैसा फेंकती है जिससे वो लोग सड़के पिघलने लगते हैं और वो उनके चिथड़े उड़ा देती है। वो बाकियों को भी पकड़ लेती है। वो कहती है तुम्हें और ज्यादा स्माइल करना चाहिए, और वो उसका भेजा ही खा जाती है। वो कहती है उसने सही कहा था, वो करो जिससे तुम्हें अच्छा फील हो। तो यहाँ वो ऑफिस में जाती है तो सेनेटर उसको कहते हैं आज तुम काफी रिफ्रेश लग रही हो। तो वहाँ दो आदमी कहते हैं मुझे लगता है कि आइस क्वीन लकी रही है लास्ट नाइट को। वो कहती है एक्सक्यूज मी। तो वो आदमी कहता है वो बेचारा गाय, उसको तो इसने जमा ही दिया होगा। तो आर्थर कहता है ये लोग तो घिनौने हैं। वो कहती है छोड़ो, कभी कभी दिन खराब होता है। तो वो बताता है कि डैड को पता है कि मैं उनके कैंपेन को सपोर्ट करता हूँ, बट जैसे वो चीजों को चलाते हैं मुझे वो नहीं पसंद, मैं उन्हें नहीं मानता। तुम्हें पता है मैंने भी सोचा था कि मैं इस बार इलेक्शन में खड़ा हो जाऊं। तो वो कहती है अपने पिता के खिलाफ। तो वो कहता है मैं खुद से आगे तो नहीं निकलना चाहता, बट चलो कभी फ्यूचर में देखेंगे, क्या पता मुझे भी किसी अच्छे डायरेक्टर ऑफ कम्युनिकेशंस की नीड हो। वो कहती है हाँ क्यों नहीं। तो यहाँ हम पहुंच चुके हैं फ्लैश की जगह में। फ्लैश कहता है तो क्या अपडेट है हमारे पास हैंक? तो हैंक बताता है मैं सेनेटर क्रेन के मूवमेंट को काफी ट्रैक कर रहा हूँ, उसे शायद शक भी नहीं है कि मैं उस पर स्पाई कर रहा हूँ। तुम्हें नहीं पता तुम्हारे सामने लोग क्या क्या कह देंगे जब उन्हें ऐसे लगेगा कि तुम्हारी वहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है। इस वीक राष्ट्रपति एक मेमोरियल का उद्घाटन करने वाले हैं, जो भी लोग symbiote के हमलों में मारे गए थे। तो क्रेन की प्लानिंग है कि वो भी अपना इवेंट सेम डे पे करेंगे और उसका फायदा उठाएंगे। तो यहाँ क्रेन की टीम उसको बताती है कि हम उसी दिन वहाँ पे अपना इवेंट करने वाले हैं, उस दिन पूरे नेशन की आंखें उस पे होंगी, उस दिन उन्हें कुछ हो गया तो ये शेम की बात भी होगी। तो एंडी कहती है तो वो बस एक फायदा उठाने वाला स्नेक है, Carnage का तो अपना टाइप है ना, उसे ऐसा तो नहीं लगता कि वो सबके सामने राष्ट्रपति का खून कर देगा और वहां से निकल भी जाएगा। तो फ्लैश कहता है ऐसा हो भी सकता है, अगर हमने उसको नहीं रोका तो ऐसा हो भी जाएगा। तो कल अगर Carnage कामयाब हो गया तो देश में तबाही मच जाएगी। तो हैंक कहता है होल्ड ऑन, क्या सेनेटर क्रेन ही Carnage है? बट उसे तो symbiote पसंद नहीं है ना। फ्लैश क्या तुम भी symbiote हो? तुमने मुझे किसमें डाल दिया है मैन? तो फ्लैश कहता है मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें बताया नहीं, मैं तुम्हें सेफ रखना चाहता था। तो हैंक कहता है ये सब सुन के मुझे बिल्कुल भी सेफ तो नहीं लगा, तो हम उसको रोकने कैसे वाले हैं? तो फ्लैश कहता है हमें राष्ट्रपति को बचाना होगा और हम ये एज अ टीम करेंगे, क्योंकि बस क्रेन के पास ही symbiote का एडवांटेज नहीं है। तो एंडी मुझे ये बताओ, अभी तो हम Carnage के काफी पास हैं, तो तुम्हें हाई फील हुई क्या? तो वो कहती है मुझे कुछ तो परेशानी है, जब से ब्रैन ने हमें ढूंढा है मुझे लगता है कि ये एबिलिटी टू वे में भी हो सकती है, जैसे कि मैं Carnage को ढूंढने के लिए जाऊं और मैं उसको खुद पे घूरता हुआ पाऊं, बट अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिल सकती है तो मुझे इसको एक शॉट देना होगा। अभी वो कहती है हम उसको सेंस कर पा रहे हैं। तो यहाँ गेमा कहती है क्या हमें इसे मेंटल में रखना चाहिए? तो agony कहती है वो तो हमारे पास है ही नहीं। तो वो कहती है मेरा मतलब वो सामने जहाँ पे स्पेस है, पता नहीं मुझे ये वहाँ पे अच्छा लगा, ये काफी चिपचिपा है। तो agony भी कहती है ये बिल्कुल सही है। तो वो कहती है कुछ तो मिसिंग है, तुमने इसकी दूसरी बाजू भी खा ली, नहीं तो हमारे पास पूरा सेट होता। मैं तुम पे गुस्सा नहीं हूँ, हमें बस एक और लानी होगी। अभी वहाँ Carnage आता है, वो कहता है agony my darling, ओ ये तुमने अपनी जगह के साथ क्या किया है, और ये किचन ये तो काफी टेस्टफुल है, जैसे मैगजीन में होता है, यहाँ आओ हमारे साथ ड्रिंक पीने के लिए। तो वो कहती है मैंने तुम्हें क्या कहा था, जब काम का टाइम नहीं होता तो मुझे कांटेक्ट मत करना, ये काम को लेके नहीं है, ये हैप्पी आवर है और टीम बॉन्डिंग भी। वो कहती है मैं टीम बॉन्डिंग नहीं करती। तो Carnage कहता है अभी तुम्हें करनी होगी, यहाँ बैठो। तो यहाँ सभी लोग तुम्हारी वेट में हैं। तो वहाँ पे बाकी के symbiote भी होते हैं। तो वो कहती है मुझे जिन और टॉनिक चाहिए। तो Carnage कहता है हाँ क्यों नहीं। तो वो कहती है देखो अगर ये कल को लेके है तो मुझे लगता है अभी भी यहाँ पे कुछ लोग मिसिंग हैं। तो वो कहता है तुम्हारा मतलब साइलेंस और टॉक्सिन, वो भी जल्दी यहाँ होंगे। तो यहाँ पे साइलेंस भी उनको देख पाती है। वो कहती है ये सब लाइफ फाउंडेशन के symbiote हैं, मुझे उनके पास तक जाना होगा ताकि मैं सुन पाऊँ। तो यहाँ पे Carnage कहता है वो भी ज्यादा टाइम तक दूर नहीं रह पाएंगे, उसके साथ तो नहीं जो हमने प्लान किया है कल के लिए। क्यों सही कहा ना मैंने एंडी? अभी एंडी वापस आती है। वो कहती है उसको पता है, उसको पता है कि हम लोग वहाँ आने वाले हैं, उसने बाकी के symbiote को अपने काबू में किया है, वो सभी हमारी वेट में है। तो फ्लैश कहता है तो हमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि हम उन्हें चौंका तो नहीं पाएंगे अभी, बट अभी उन्हें हमारी वेट तो होगी। तो हैंक कहता है मैं symbiote के बिना तुम्हारी हेल्प कैसे करूं? तो फ्लैश उसको कहता है तुम राष्ट्रपति को अपनी आंखों के सामने से दूर मत होने देना, तुम वहाँ पे Carnage और बाकियों का भी ध्यान रखना। तो यहाँ गेमा कहती है ये कोई जिन और टॉनिक नहीं है। तो Carnage कहता है हाँ मुझे पता भी नहीं वो कैसे बनता है, तुम मुझे अभी ये मत कहना कि तुम्हारा मन बदल गया है। तो वो कहती है जब तक तुम अपना वादा निभाने वाले हो तब तक तो नहीं। तो वो कहता है मैं नहीं भूलूंगा। तो ये सीन है अगले दिन का। तो यहाँ पे फ्लैश, ब्रैन और एंडी भी पहुंच चुके हैं। वहाँ राष्ट्रपति की स्पीच चल रही होती है। वो कहते हैं ये मेमोरियल उनके लिए है जिन्होंने अपनी जान गंवा दी। यहाँ गेमा सेनेटर क्रेन को कहती है कि राष्ट्रपति का भाषण अभी खत्म हुआ है तो अभी आपकी स्पीच का टाइम है। तो वो कहता है वो तो है, अभी हमारा टाइम है, और वो स्पीच देने के लिए चला जाता है। यहाँ पे उसकी टीम बचती है और उनके साथ हैंक होता है। तो यहाँ क्रेन का बेटा सबको कहता है कि तुम सबने अच्छा काम किया। तो वहाँ एक आदमी पूछता है गेमा तुमने अपना काम अच्छे से किया ना? तो वो कहती है हाँ मुझे मेरे काम का पता है, सभी पीस अपनी जगह पे है। तो हैंक भी वहाँ होता है और वो फोन मिलाता है। वो फ्लैश को बताता है कि सेनेटर अपनी स्पीच देने के लिए गया है, तुम कहाँ हो? तो फ्लैश कहता है मुझे यहाँ पे कोई भी लाइफ फाउंडेशन का symbiote नहीं दिखा, यहाँ अल्कामैक्स के गार्ड्समैन भी नहीं है। तो साइलेंस कहती है हम भी उनको सेंस नहीं कर पा रहे। तो हैंक कहता है अगर Carnage का गोल राष्ट्रपति को खत्म करना है तो यही टाइम उसके लिए बेस्ट था। तो फ्लैश कहता है यह ऐसा हो सकता है कि वो राष्ट्रपति के पीछे नहीं पड़ा।
हम लोग गलत थे, क्रेन तो Carnage का होस्ट है ही नहीं, वो तो उनके निशाने पे है। अभी हैंक के पीछे Carnage आता है और वो उसके सीने को फाड़ देता है। फ्लैश कहता है हैंक तुम वहां से निकलो, तुम्हें सेनेटर को बचाना होगा क्योंकि आर्थर क्रेन ही Carnage है। तो वो कहता है तुम्हारा फोन काटने के लिए माफ करना, मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है, मुझे किसी की स्पीच सुनने जाना है। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि सेनेटर क्रेन नहीं, उसका बेटा ही Carnage है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो Like भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।